हाँ, मैं इस देश की वासी हूँ, इस माटी का फर्ज चुकाऊँगी, जीने का दम रखती हूँ तो इसके लिए मरकर भी दिखलाऊँगी, तो इसके लिए मरकर भी दिखलाऊँगी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं द कारगिल गर्ल गुंजन सक्सेना। 1999 के कारगिल युद्ध में भारत ने पाकिस्तान को बुरी तरह छकाया था। इस युद्ध के अपने कई कीर्तिमान हैं, कई शौर्य गाथाएँ हैं, जिनमें एक कहानी है कारगिल गर्ल गुंजन सक्सेना की। गुंजन सक्सेना वो पहली भारतीय महिला पायलट थी जो वॉर जोन में गई और एयरफोर्स के रेस्क्यू मिशन का हिस्सा बनी। गुंजन सक्सेना का जन्म वर्ष 1975 में एक सेना अधिकारी के परिवार में हुआ था और वर्तमान में उनकी उम्र 46 वर्ष है। उनके पिता और भाई ने भारतीय सेना की सेवा की। गुंजन सक्सेना ने नई Delhi के हंसराज कॉलेज से ग्रेजुएशन की थी और उसके बाद Delhi फ्लाइंग क्लब से जुड़ गई थी। उसके दौरान उन्होंने महिला पायलटों की भर्ती के लिए अप्लाई किया और एसएसबी पास कर वायुसेना में शामिल हो गई। फ्लाइट लेफ्टिनेंट गुंजन सक्सेना भारतीय वायुसेना की पहली महिला ऑफिसर हैं जो पहली बार युद्ध में गई थी। उस वक्त महिलाओं को वॉर टाइम में वॉर जोन में जाने और फ्लाइटर प्लेन उड़ाने की इजाजत नहीं थी। फ्लाइट लेफ्टिनेंट गुंजन सक्सेना को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में 25 अन्य महिला प्रशिक्षु पायलटों के साथ भारतीय वायुसेना में चुना गया था। यह महिला आईएएफ प्रशिक्षु पायलटों का पहला बैच था। वे उधमपुर, जम्मू और कश्मीर में तैनात थीं। कारगिल युद्ध में जमीन पर पाकिस्तानी सेना से लड़ रही भारतीय सेना को रेस्क्यू और जरूरत की चीजों के लिए एयरफोर्स की मदद चाहिए थी। वायुसेना में महिला पायलट्स का बैच इस चुनौती के लिए तैयार किया जा रहा था। इससे पहले महिला पायलट्स को किसी भी युद्ध में ऐसे भेजा नहीं गया था, लेकिन आखिर मौके पर यह फैसला किया गया कि महिला पायलट्स भी इस मिशन का हिस्सा होंगी। ये जिम्मेदारी गुंजन और उनकी साथी श्री विद्या रंजन को सौंपी गई। गुंजन के कंधों पर बड़ी चुनौती थी। उसे अपनी जेट से घायल शहीद हो चुके सैनिकों को वापस लेकर आना था और लड़ रहे फौजियों के लिए जरूरत का सामान छोड़ना था।
काम मुश्किल था क्योंकि हवा में पाकिस्तान की तरफ से लड़ाकू विमान नजर गड़ाए बैठे थे, जो किसी भी मौके को हाथ से जाने नहीं देते। कुछ दिनों की ट्रेनिंग के बाद गुंजन को युद्ध क्षेत्र में जाने के लिए तैयार होना था। फ्लाइट अफसर गुंजन सक्सेना को द्रास और बटालिक जैसे खतरों से भरे इलाकों में सप्लाई देनी थी। इसी बीच उन्होंने घायल सैनिकों को भी सलामती से आर्मी बेस पहुंचाया। वो अपने सीनियर्स को दुश्मन सेना की पोजीशन और उनके ठिकाने भी बताती रही, जो एक बड़ी मदद थी। गुंजन के पास एक लोडेड असॉल्ट राइफल और रिवॉल्वर हमेशा रहती थी, ताकि किसी मुश्किल स्थिति में वो मुकाबला कर सकें। किसी भी युद्ध का हिस्सा ना रही एक नई पायलट के लिए स्थिति काफी डराने वाली हो सकती थी, लेकिन गुंजन ने इस मिशन को पूरी बहादुरी से पूरा किया। इसी दौरान गुंजन के साथ एक हादसा भी हुआ, जिसमें पाकिस्तानी आर्मी ने गुंजन के हेलीकॉप्टर चीता पर मिसाइल दागी, जो भाग्यवश निशाना चूक गई और ठीक पास की पहाड़ी से जा टकराई। ये हादसा ये बताने के लिए काफी था कि गुंजन एक सच्चे सैनिक की तरह देश के लिए सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तैयार थी। इस मिशन के दौरान अदम्य साहस दिखाने के लिए गुंजन सक्सेना को भारतीय सेना की तरफ से शौर्य वीर से सम्मानित किया गया। साल 2004 में चौपर पायलट के रूप में सात वर्षों तक सेवा देने के बाद गुंजन सक्सेना की भारतीय सेना के साथ जर्नी खत्म हो गई। गुंजन सक्सेना की कहानी इस समाज के लिए और लड़कियों के लिए हमेशा प्रेरणा का काम करेगी। जीवन है कविता एक वीर रस की, जीवन है कविता एक वीर रस की, आनंद है इसका घावों में, तुम मुझे ढूंढ रहे हो इसके शब्दों में, मैं कब से गुम हूँ ठहरावों में, मैं कब से गुम हूँ ठहरावों में।